नमस्कार मित्रों, मैं जोतीशी डॉक्टर विनायक जोशी आप सभी का आपके अपने योट्यूब चैनल पर दिल से स्वागत करता हूँ मित्रों, आज हम बात करेंगे मेश राशी वानों की नवेंबर महीने के एक से इकतिस तारिक तक के राशी पोईश्याटी ये राशी पन आपकी चंद्रा राशी पर आधारी थे, मेश राशी वानों को इस महीने में आपका राशी पती मंगल आपकी राशी से चतुर्थ भाव से ट्राजिट कर रहा है, जोकी अपनी नीच राशी से है चोथे गर में मंगल होने के कारण, प्रॉपर्टी से रिलेड़ेट कामों से फायदा हो सकता है, माता के स्वास्थिय का सोर थोड़ा ध्यान रखना पड़ सकता है कुछ न कुछ मानसीक चिंता भी बनी रहेगी, पर कार्यक्षत्र में थोड़ी मेहनद ज्यादा करवा के भी अच्छा लाब देखे जाएगा बारवे घर में राहू की उपस्थिती के कारण, खर्च कुछ अधिक रहेगा, स्वास्थियों की समस्या भी आ सकती है सेकंड हाउस में ज्यूपिटर की उपस्थिती होने के कारण, परिवारीक द्रश्टी से समय काफी अच्छा कहा जा सकता है परिवार के लोगों से पौन सहयोग और साकार मिलेगा जीवन साथी के साथ थोड़ा बहुत मत्वेद हो सकता है, बट ओवरॉल रिलेशन्शिप अच्छी रहेगी कारिय क्षित्र की द्रश्टी से अगर देखा जाए, तो जैसे मैंने पहले बताया कि मंगल होने के कारण, मेहनत थोड़ी जादा करवाएगा परंतु नई opportunities भी आती हुई नदर आ रही है अर्थिक द्रश्टी से समय बहुत अच्छा है, ग्यारवे घर में स्वग रही शहनी होने के कारण, स्थीर आई के कुछ नए स्तोत्र भी बनते हुए नदर आ रहे है प्रेम संबंदों के लिए समय ठीक ठाक है, जो संबंद में आप है, उसी को continue कीजिए, किसी भी नए संबंद में इस वक्त जाने का प्रयत्ना ना करे overall ये महिना मेश राशी वालों के लिए अच्छा कहा जा सकता है, नमस्कार